नमस्कार, आज के हिंदी समाचार में आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले मुख्य समाचार। सेल के निदेशक परियोजना और व्यापार योजना डॉक्टर गणेश विश्वकर्मा ने राउरकेला स्टील प्लांट का परिदर्शन किया। राउरकेला स्टील प्लांट के नवीकृत गोप बंधु सभागार उद्घाटित। और RSP की 10वीं इस्पात सिनर्जी क्रिकेट चैंपियनशिप 2019 की विजेता के रूप में एसएमएस दो टीम उभरा। अब समाचार विस्तार से। Steel authority of India limited SAIL के निदेशक परियोजना एवं व्यापार योजना डॉक्टर गणेश विश्वकर्मा ने 26 फरवरी 2019 को राउरकेला स्टील प्लांट RSP का परिदर्शन किया। उनके आगमन पर डॉक्टर विश्वकर्मा का स्वागत राउरकेला हाउस में सीईओ श्री अश्विनी कुमार द्वारा किया गया। कार्यपालक निदेशक परियोजना श्री राजीव अग्रवाल, ओएसडी श्री दीपक चटराज, कार्यपालक निदेशक कार्मिक एवं प्रशासन श्री राजवीर सिंह, कार्यपालक निदेशक वर्क श्री गौतम बनर्जी, कार्यपालक निदेशक सामग्री प्रबंधन श्री डी के महापात्रा और प्लांट के अन्य वरिष्ठ अधिकारी उपस्थित थे। इसके बाद डॉक्टर विश्वकर्मा ने न्यू हॉट स्ट्रिप मिल के ROT pump house, reheating furnace, roughing stand, finishing mill stand, down coiler और वाटर ट्रीटमेंट परियोजना क्षेत्रों का परिदर्शन किया और परियोजना कार्य की प्रगति का जायजा लिया। उनके साथ श्री राजीव अग्रवाल, ओएसडी श्री दीपक चटराज, निगमित कार्यालय के कार्यपालक निदेशक परियोजना श्री के वी रमना और RSP, सीईटी, एलएनटी और मित्सुबिशी के अन्य परियोजना अधिकारी थे। परिदर्शन के बाद डॉक्टर विश्वकर्मा ने सीईओ सम्मेलन कक्ष में एक समीक्षा बैठक की अध्यक्षता की। बैठक में श्री अश्विनी कुमार, श्री दीपक चटराज, कार्यपालक निदेशक CET Shri K Das, Shri K V Ramana, RSP के कई महाप्रबंधक और लार्सन एंड टूब्रो और मित्सुबिशी कॉरपोरेशन के प्रतिनिधि उपस्थित थे। चर्चा के दौरान न्यू हॉट स्ट्रिप मिल परियोजना स्थिति पर एक प्रस्तुतिकरण की गई। दोपहर को डॉक्टर विश्वकर्मा को राउरकेला हाउस में श्री अश्विनी कुमार और सेल के अन्य वरिष्ठ अधिकारियों द्वारा गर्मजोशी से विदाई दी गई।
SAIL Rourkela steel plant RSP के नवीकृत गोप बंधु सभागार को मुख्य कार्यपालक अधिकारी श्री अश्विनी कुमार ने 25 फरवरी को उद्घाटित किया। यह उल्लेखनीय है कि यह सभागार का उद्घाटन पहली बार 14 फरवरी 1960 को किया गया था। अपने अस्तित्व के हीरक जयंती वर्ष में ऑडिटोरियम को एक वीडियो वॉल सहित अत्याधुनिक सुविधाओं से नवीनीकृत किया गया है। इस अवसर पर कार्यपालक निदेशक परियोजना श्री राजीव अग्रवाल, ओएसडी श्री दीपक चटराज, कार्यपालक निदेशक कार्मिक श्री राजवीर सिंह, कार्यपालक निदेशक वर्क श्री गौतम बनर्जी और कार्यपालक निदेशक सामग्री प्रबंधन श्री डी के महापात्रा भी मंच पर उपस्थित थे। इस उपलक्ष्य में सामूहिक संपर्क सभा का 821वां सत्र भी आयोजित किया गया था। कार्यक्रम की शुरुआत सेल गान बजाते हुए की गई। लगभग 500 कार्मिकों की सभा को संबोधित करते हुए श्री अश्विनी कुमार ने कहा, राउरकेला स्टील प्लांट सामूहिक में सच्ची लगन पाई जाती है और साथ ही नई चोटियों पर विजय पाने की लालसा भी है। हाल में राउरकेला स्टील प्लांट की अविश्वसनीय सफलता पद्धति या उपकरण की वजह से नहीं, बल्कि कर्मचारियों के उत्साह और प्रतिबद्धता के कारण प्राप्त हुआ है। सफलता सबसे बड़ा प्रेरक है और इसे RSP ने बखूबी साबित किया है। यह उल्लेखनीय है कि श्री अश्विनी कुमार 28 फरवरी को कंपनी की सेवा से सेवानिवृत्त हो रहे हैं और यह उनका अंतिम सामूहिक संपर्क सभा था। वंदे उत्कल जननी के साथ अपने भाषण की शुरुआत करते हुए सीईओ ने संयंत्र के शानदार प्रदर्शन के लिए RSP कर्मी समूह की भरपूर सराहना की। उन्होंने कहा, कर्मी समूह के सकारात्मक सोच और दृढ़ प्रयासों ने RSP के टैगलाइन प्रगति के पथ पर को सुनिश्चित किया है। श्री राजीव अग्रवाल ने अपने संबोधन में RSP के रिकॉर्ड तोड़ प्रदर्शनों का जिक्र करते हुए इस दिशा में विभिन्न संचार बैठकों की भूमिका पर प्रकाश डाला। श्री चटराज ने अपने भाषण में RSP टीम का हिस्सा होने पर प्रसन्नता व्यक्त की और गोप बंधु सभागार को RSP की धरोहर और गौरव बताते हुए उन्होंने दूरदर्शी नेता और समाज सुधारक उत्कलमणि गोप बंधु दास को भी श्रद्धांजलि दी, जिनके नाम पर सभागार का नामकरण किया गया है। उन्होंने 2030 में 10 एमटी को प्राप्त करने के लिए विजन 2030 और इससे जुड़े RSP के भविष्य पर विचार विमर्श किया। इस अवसर पर बोलते हुए श्री राजवीर सिंह ने RSP कर्मी समूह से संचार बैठकों में सक्रिय रूप से भाग लेने और गुणवत्ता सुझाव देने के लिए आग्रह किया, जिससे संयंत्र की निष्पादन में और भी सुधार लाया जा सके। अपने संबोधन में श्री गौतम बनर्जी ने भी उत्पादन और लाभप्रदता में सुधार लाने के लिए संचार बैठकों के महत्व पर जोर दिया। उन्होंने कर्मी समूह से आग्रह किया कि वह निर्धारित लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए चालू वित्त वर्ष के अंतिम चरण का सर्वश्रेष्ठ उपयोग करे। श्री डी के महापात्रा ने अपने भाषण में समूह के समर्पित प्रयासों की सराहना की, जिसने RSP के लिए सेल की सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन इकाइयों में से एक के रूप में एक स्थान सुनिश्चित किया है। उन्होंने संयंत्र के उत्कृष्ट प्रदर्शन में सीईओ के उल्लेखनीय योगदान की भी सराहना की।
शुरुआत में श्रीमती बरखा शर्मा ओसीटी विद्युत वितरण ने संयंत्र के कामकाज के विभिन्न पहलुओं पर विस्तार से बताया। तत्पश्चात विचार विमर्श सत्र के दौरान कर्मचारियों ने उत्पादन, उत्पादकता, रख रखाव और सुरक्षा के मुद्दों से संबंधित सुझाव दिए। श्रीमती समिता मिश्रा, वरिष्ठ इंस्ट्रक्टर एचआरडी ने सत्र का संचालन किया, जो एक संकल्प ग्रहण समारोह के साथ समाप्त हुआ। Rourkela steel plant RSP की एक कर्मचारी नियोजन पहल दसवीं इस्पात सिनर्जी क्रिकेट चैंपियनशिप के विजेता के रूप में स्टील मेल्टिंग शॉप दो टीम उभरी। 24 फरवरी को इस्पात स्टेडियम में आयोजित समापन समारोह में कार्यपालक निदेशक कार्मिक एवं प्रशासन श्री राजवीर सिंह मुख्य अतिथि थे और विजेता और उप विजेता टीमों को ट्रॉफी प्रदान किया। महाप्रबंधक कार्मिक एवं प्रशासन श्री रहमान खान सम्मानित अतिथि थे। इस अवसर पर RSP के कई अन्य अधिकारी और कर्मचारी भी उपस्थित थे। Final match steel melting shop दो और कार्मिक एवं प्रशासन क्षेत्र के बीच खेला गया। एसएमएस दो ने टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी की। उन्होंने 12 ओवर में चार विकेट खोकर 107 रन बनाकर कार्मिक एवं प्रशासन टीम को 42 रन से हराया। कार्मिक एवं प्रशासन टीम ने 12 ओवर में पाँच विकेट पर सिर्फ पैंसठ रन बना पाए। श्री नवी जॉर्ज ने 25 रन देकर दो विकेट लिए, जबकि श्री योगेंद्र दास ने 20 रन देकर एक विकेट लिया। एसएमएस दो के ओसीटी श्री शंकर सेठी को चैंपियनशिप का मैन ऑफ द मैच घोषित किया गया। एसएमएस दो के एसओएसटी श्री सुवर्ण सिंह को सर्वश्रेष्ठ बल्लेबाज घोषित किया गया, जबकि ओसीटी श्री प्रशांत कुमार प्रधान चैंपियनशिप के सर्वश्रेष्ठ गेंदबाज ठहरे। मैच का संचालन अंपायर सामग्री प्रबंधन के स्टोर कीपर श्री सुभाष महांती और सीआरएम के वरिष्ठ तकनीशियन श्री राजीव महाराणा द्वारा किया गया। प्रारंभ में उप महाप्रबंधक पीएचएस एवं एसडब्ल्यू श्री हीरालाल महापात्रा ने स्वागत भाषण दिया, जबकि उप प्रबंधक क्रीड़ा श्री अविनाश खाटुआ ने धन्यवाद ज्ञापित किया। उल्लेखनीय है कि चैंपियनशिप का उद्घाटन कार्यपालक निदेशक वर्क्स श्री गौतम बनर्जी द्वारा 15 फरवरी 2019 को किया गया था। जो टीमें सेमीफाइनल तक पहुंची थीं वे हैं electrical zone, P and A, SMS दो और plate mill, new plate mill एवं स्पेशल प्लेट प्लांट की टीम। इसके साथ ही आज के हिंदी समाचार यहीं समाप्त हुए। नमस्कार।